हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है Sahi Jawab में। दोस्तों आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि शुगर इंटेक जो है वो आपके हेल्थ के लिए अ, इतना ज़्यादा हानिकारक क्यों हो सकता है। हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अ, चीनी खाना या शुगर इंटेक आपके हेल्थ के लिए पूरी तरीके से बुरा है या उसको पूरी तरीके से बंद कर देना चाहिए। जी नहीं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ। लेकिन अगर आप इसको बहुत ज़्यादा प्रमाण में खा रहे हैं तो फिर इससे आपके बॉडी में क्या-क्या हो सकता है, इसके बारे में हम जानने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों इंतजार किस बात का है, इस चैनल को फटाफट यहाँ पर सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहली बात, वेट गेन। तो ये आपने बहुत जनरली सुना ही होगा कि ज्यादा चीनी खाने से जो है वो वेट गेन बहुत जल्दी हो जाता है। तो बेसिकली इसमें क्या होता है, इसके पीछे की थोड़ी सी बायोलॉजी समझ लेते हैं। बात यह है कि आप अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट खा रहे हैं जिसके अंदर बाहर से चीनी मिलाई गई है, मान लीजिए कोल्ड ड्रिंक का एग्जांपल ले लीजिए या कोई अ, टेट्रा पैक के अंदर के जो जूसेस आते हैं जिनके अंदर बाहर से भी शुगर मिलाई जाती है, तो इससे बात ये होती है कि जब आप ऐसे कोई ड्रिंक्स पीते हैं तो इससे आपका हंगर कहीं भी कर्ब नहीं होता है, यानी कि आपकी भूख नहीं मिटती है लेकिन शुगर अंदर जाती रहती है। तो क्योंकि आपकी भूख नहीं मिटती है तो आप उसको ज़्यादा मात्रा में पीने लगते हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगता ही नहीं है कि आपका पेट भरा हुआ है। या कुछ चीज़ें खाते वक्त अगर साथ में आप वो पी रहे हैं तो फिर आपको लगता ही नहीं है कि हाँ इससे कुछ पेट में अ, जगह घेरी जा रही है, तो आप उसको ज़्यादा पीते चले जाते हैं। और इससे जो शुगर निकलती है वो फिर फैट में तब्दील होना शुरू हो जाता है, क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो कुछ प्रमाण में ही शुगर को जो है वो एनर्जी में कन्वर्ट कर सकती है या कुछ प्रमाण में ही शुगर को बर्न आउट कर सकती है। अगर वो बहुत ज़्यादा प्रमाण में शुगर जा रही है तो वो आपकी बॉडी में फैट बनकर ही दौड़ने वाली है और जैसे जैसे फैट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ओबेसिटी आपकी जो है वो बढ़ती चली जाएगी। साथ ही साथ ये जो एडेड शुगर है ये एक और चीज़ पर अफेक्ट, वहां पर असर डालती है, अफेक्ट करती है, और वो है लेप्टिन के ऊपर। तो लेप्टिन जो होता है वो आपकी भूख से रिलेटेड एक हम कहें कि एंजाइम होता है बॉडी के अंदर। तो ये एंजाइम क्या करता है, या हार्मोन हम कह सकते हैं, तो ये हार्मोन क्या करता है कि आपके अ, पेट से आपके दिमाग तक जो है वो सिग्नल भेजता है कि हाँ अभी भूख लगी है तो आपको खाने का मन करता है, या अभी आपकी भूख पूरी हो गई है या आपका पेट भर गया है, अब खाने की जरूरत नहीं है, तो आप जो है वो कहते हैं कि नहीं मेरा पेट भर गया है। तो ये शुगर क्या करती है, एक्सेसिव शुगर, कि इस लेप्टिन के साथ जो है वो इंटरफेयर करती है, जिसकी वजह से ये लेप्टिन आपके पेट से आपके ब्रेन तक ये मैसेज नहीं पहुंचा सकता है जल्दी कि अब पेट भर चुका है, अब और ज्यादा खाने की जरूरत नहीं है। तो इसके साथ खिलवाड़ होने की वजह से आप ज्यादा खाते हैं। जब तक आप पूरे यहाँ तक भर नहीं जाते हैं, जब तक कि आपका पेट पूरा हंड्रेड परसेंट भर नहीं जाता है, तब तक आपको ऐसा नहीं लगता है कि आपका पेट भर चुका है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। वैसे ऐसा हमेशा कहा जाता है कि एक दस से पंद्रह प्रतिशत की जो स्पेस है आपके पेट के अंदर वो हमेशा खाली होनी चाहिए। पूरा ऐसा लबालब भर करके ना खाएं। लेकिन ये क्योंकि शुगर जो है वो लेप्टिन के साथ वहां पर रिएक्ट करती है, तो फिर आपको ज़्यादा खाने की क्रेविंग होती है जिसकी ज़रूरत होती ही नहीं है। और ज़्यादा खाने की वजह से क्या होगा कि आपकी बॉडी के अंदर ज़रूरत से खाना ज़्यादा पहुंचेगा, उसके अंदर से फैट ज़्यादा पहुंचेंगे, तो फिर ये सब कुछ आपके बॉडी में सोख लिया जाएगा और आपकी ओबेसिटी बढ़ती चली जाएगी। तो वेट गेन ये पहली चीज़। इसके अलावा दोस्तों ट्राइग्लाइसराइड भी बढ़ता है। तो ट्राइग्लाइसराइड जो है वो बढ़ने से क्या होता है कि हार्ट डिसीज का खतरा बढ़ जाता है। तो बेसिकली जो भी आप खाते हैं शुगर जो कि एक्सेस अमाउंट में है, जिसको बॉडी पचा नहीं पाती है या बर्न नहीं कर पाती है, वो इवेंचुअली आपके फैट में तक जो है वो वहां पर तब्दील होता रहता है। जैसे जैसे फैट बढ़ेगा वैसे वैसे आपका कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ेगा। जैसे जैसे फैट और कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, आपके जो हार्ट की तरफ जाने वाले जो वेन्स हैं उनके अंदर ये जमा होता चला जाता है और वेन्स को यहाँ पर संकरा करता चला जाता है। जैसे जैसे वेन्स संकरी होती जाएगी उससे ब्लड जो है वो ठीक तरीके से पास नहीं हो पाएगा, और अगर ब्लड ठीक तरीके से हार्ट तक ना पहुंचे तो हार्ट डिसीज वहां पर होने ही जा रहा है, आपको हार्ट अटैक वहां पर हो ही हो सकता है। तो क्योंकि शुगर जो है वो डायरेक्टली आपके फैट और कोलेस्ट्रॉल से रिलेटेड है, तो इसकी वजह से आपका जो हार्ट डिसीज का खतरा है वो भी यहाँ पर बढ़ जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपकी जो है वो एक्ने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर खा रहे हैं। अ, कुछ खाने ऐसे होते हैं जिनकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा होती है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स मतलब जिनके अंदर एडेड शुगर और ये प्रिजर्वेटिव जैसी चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं। तो इनमें कौन सी चीज़ें आती हैं? ये बिस्किट, कुकीज़ या प्रोसेस फूड कोई होगा, तो ऐसी चीज़ें या प्रोसेस डेजर्ट्स होते हैं, ऐसी चीज़ें अगर आप कंज्यूम करते हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में तो उसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ब्लड शुगर लेवल बहुत ज़्यादा स्पाइक अप हो जाती है। इसकी वजह से एंड्रोजन बहुत ज़्यादा रिश्ता है, साथ ही साथ ऑयल भी बहुत ज़्यादा रिश्ता है आपके बॉडी के अंदर, और इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ये हाई ऑयल लेवल्स और एंड्रोजन लेवल्स जो है वो आपकी स्किन के नीचे जमा होना शुरू हो जाता है। और जब ये प्रमाण बहुत ज़्यादा हो जाता है तो स्किन के ऊपर उभार बन जाता है, जिससे कि वो एक्सेस ऑयल बाहर निकल सके, तो उसको हम पिंपल बोलते हैं या एक्ने बोलते हैं। तो अगर आप ऐसी हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले खाने खाते हैं तो उसकी वजह से ये सारा रिपल इफेक्ट हो रहा है, एक दूसरे के ऊपर चीज़ें असर डालती है और कहीं और ही आपको रिजल्ट देखने को मिलता है। तो कभी किसी ने सोचा नहीं होगा कि बहुत ज़्यादा शुगर खाने से मेरे चेहरे के ऊपर पिंपल आएंगे, तो ये उसके पीछे पूरी की पूरी एक चेन काम करती है।
अगला दोस्तों सबसे पॉपुलर खतरा जिसके बारे में आपने सबसे ज़्यादा सुना होगा और वो है टाइप टू डायबिटीज़। तो टाइप टू डायबिटीज़ का खतरा जो है वो ऐसे ही ऑब्वियसली ज़्यादा मात्रा में शुगर खाने की वजह से होता है, क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो अ, वहाँ पर इंसुलिन को बिल्कुल इम्यून जैसी हो जाती है, यानी कि वो उसको रिएक्ट ही नहीं करती है। बॉडी के अंदर जो है वो इंसुलिन के प्रति रेजिस्टेंस तैयार हो जाता है। तो इंसुलिन क्या करता है, तो ये पैनक्रियाज की तरफ से अ, जो है वो इन, इंसुलिन वहाँ पर सिक्रेट किया जाता है, रिश्ता है। तो इससे क्या होता है कि जो आपके खाने में से शुगर आई हुई है तो पचाते वक्त उस शुगर का जो है वो ब्रेकडाउन किया जाता है। कुछ शुगर को वहाँ पर अ, प्रोटीन के साथ रिएक्ट करके मसल्स तक पहुँचाया जाता है और कुछ शुगर को सिर्फ एनर्जी के तौर पर स्टोर कर लिया जाता है। लेकिन कुछ शुगर ऐसी होती है जो या तो फैट में तब्दील हो जाती है क्योंकि वो पच नहीं पाती है, या वैसे ही ब्लड स्ट्रीम में जो है वो वहां पर छोड़ दी जाती है। तो ये जो एक्सेस शुगर हो जाती है ब्लड में, तो उसको जो है वो वहां पर कम करने के लिए इंसुलिन काम करता है, क्योंकि अगर ब्लड के अंदर शुगर की लेवल बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो ब्लड गाढ़ा होने लगेगा, आपका खून जो है वो गाढ़ा होता चला जाएगा, जिसकी वजह से वो आपके पूरे बॉडी में दौड़ नहीं पाएगा और इवेंचुअली हार्ट बंद हो जाएगा, क्योंकि इतना अगर गाढ़ा है खून तो फिर उसको पंप करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, आपके वेन्स के ऊपर भी बहुत प्रेशर पड़ता है। तो खून को पतला बनाए रखने के लिए यहाँ पर जो है वो इंसुलिन रिश्ता है जो कि इस एक्सेस शुगर को बर्न कर देता है, जला देता है। तो बॉडी में क्या होता है कि इस इंसुलिन का रेजिस्टेंस ही बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बॉडी इंसुलिन को रिएक्ट ही नहीं करती है, जिसकी वजह से ब्लड के अंदर की शुगर जल ही नहीं पाती है, जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा शुगर आपके ब्लड स्ट्रीम में रहती है और इसकी वजह से टाइप टू डायबिटीज़ डेवलप हो जाता है। वहाँ पर आपकी बॉडी जो है वो इंसुलिन को रेजिस्ट करती है, जिसकी वजह से पैनक्रियाज पे बहुत ज़्यादा काम पड़ता है। बाद में पैनक्रियाज जो है वो काम करना कम कर देते हैं और इवेंचुअली बंद ही कर देते हैं, जिसकी वजह से बाहर से इंसुलिन के हैवी डोसेस देने पड़ते हैं। तो ये रिस्क एक बहुत ज़्यादा वहाँ पर बनी रहती है। इसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि अगर आपकी उम्र थोड़ी ज़्यादा हो चली है तो आप शुगर का जो अ, मात्रा है वो आपके खाने से कम ही कर दें। और अगर आप जवान भी हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर खा रहे हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा सोडा पी रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, बहुत ज़्यादा मीठा खा रहे हैं, चॉकलेट खा रहे हैं, डोनट खा रहे हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं बहुत ज़्यादा प्रमाण में, तो बेहतर यही होगा कि उसका प्रमाण कम कर दिया जाए। अगर यंग एज में उस आदमी को डायबिटीज़ लगता है तो फिर उसकी मुश्किलातें आगे चलकर और ज़्यादा बढ़ सकती हैं। तो इसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि आपका शुगर इंटेक जो है वो कंट्रोल में रखिए। अगली बात है कि इससे आपका जो है वो कैंसर का खतरा भी बढ़ सकता है। अब आप कहेंगे कि भैया हर एक चीज़ को कैसे कैंसर से जोड़ रहे हो, तो जी नहीं, कैंसर का खतरा बढ़ सकता है, इसके ऊपर अभी स्टडी चल रही है, लेकिन जितनी भी स्टडी अब तक सामने आई है उससे ये पता चलता है कि हाँ, इससे थोड़ा बहुत कैंसर का खतरा जो है वो आपके बॉडी के अंदर ज़रूर बढ़ता है। क्यों? उसका भी रीज़न है, क्योंकि जैसा मैंने पहले कहा कि जितनी ज़्यादा शुगर खाओगे अगर बॉडी उसको पचा नहीं पाएगी तो वो फैट में तब्दील होती चली जाएगी। तो जैसे-जैसे आपका वहाँ पर फैट बढ़ता है, वैसे-वैसे आपकी ओबेसिटी बहुत ज़्यादा वहाँ पर बढ़ती चली जाती है और जो लोग हद से ज़्यादा ओबेस हो जाते हैं उनके अंदर कैंसर का खतरा बहुत बढ़ जाता है। ऐसे लोगों के अंदर जो है वो स्किन का कैंसर या किसी अ, इंटरनल ऑर्गन का कैंसर ऐसा बहुत ज़्यादा देखा जा चुका है, या जिन लोगों के अंदर बहुत ही ज़्यादा ओबेसिटी बन जाती है, बहुत ज़्यादा चर्बी निकल कर आती है, दिखती है बॉडी के ऊपर, तो उस चर्बी के अंदर जो है वो कैंसर का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि अ, चर्बी होने की वजह से जो है वो आपकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा फूल जाती है। आपको समझ में नहीं आता है कि वहाँ पर कुछ क्लॉट बन रही है या कुछ ट्यूमर बन रहा है और वो बाद में पता चलता है। तो इसकी वजह से जो लोग बहुत ज़्यादा ओबेस हैं उनके अंदर कैंसर का खतरा बढ़ता है और अगर वो शुगर की वजह से हो रहा है तो ऑब्वियसली शुगर ही इसका मेन कल्प्रिट है। अगली चीज़ दोस्तों आपके मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है और वो ये है कि अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर ले रहे हैं तो वो आपको डिप्रेशन में भी धकेल सकता है, क्योंकि शुगर जब आप खाते हैं तो ये एक इंस्टेंट मूड रिलैक्सर जैसा होता है। जब आप शुगर खाते हैं तो आपका मूड एकदम अपलिफ्ट हो जाता है, क्योंकि बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर पहुंच जाती है, यानी कि एनर्जी पहुंच जाती है, तो आपको बिल्कुल बढ़िया महसूस होता है, एनर्जेटिक महसूस होता है, हैप्पी महसूस होता है। लेकिन एक चीज़ है जिसको कहा जाता है कि शुगर क्रैश या हम कहें कि glucose क्रैश। तो ये glucose क्रैश या शुगर क्रैश जो है वो तब आप महसूस करते हैं जब ये सारी शुगर जो एक्सेस शुगर है वो बॉडी जलाना शुरू कर देती है या वो जो सारी एनर्जी है वो यूज होना शुरू हो जाती है। उसके बाद जो है वो इंस्टेंटली आपको ऐसा लगता है कि एनर्जी बिल्कुल डाउन हो चुकी है। तो क्योंकि ये हाई एनर्जी आपके मेंटल स्टेट के ऊपर भी असर डालती है, तो ये आपको डिप्रेशन में भी धकेल सकती है कि आदमी जब शुगर खाता है बिल्कुल बढ़िया महसूस करता है, लेकिन जैसे ही खाना बंद कर देता है वो आदमी बिल्कुल ही लो फील करने लगता है, बिल्कुल दुखी हो जाता है, किसी से बात करने की इच्छा नहीं रह जाती है। तो ये सारी चीज़ें शुगर इंटेक से भी रिलेटेड होती हैं। आपने अक्सर ये केसेस देखे होंगे कि जो, जो लोग बहुत ज़्यादा डिप्रेशन से जूझ रहे हैं उनके अंदर ओबेसिटी बहुत ज़्यादा आ जाती है। क्यों आ जाती है? क्योंकि वो लोग जो है वो कहीं बाहर नहीं निकल रहे हैं, उनकी लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा अनहेल्दी हो चुकी है और खाने में ये लोग जो है वो बहुत ज़्यादा शुगर ले रहे हैं, या वो खाने की वजह से जो है वो उतने समय के लिए वो ज़्यादा एनर्जेटिक फील करते हैं।
और जैसे ही शुगर ड्रॉप होती है फिर से डिप्रेस महसूस करते हैं, फिर से खाने लगते हैं। तो ये एक डिसऑर्डर बन जाता है, ये एक सर्कल बन जाता है जिसके अंदर लोग फंस जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपकी स्किन एजिंग के ऊपर भी बहुत ज़्यादा इससे असर आता है। तो समय के साथ-साथ, आपकी उम्र के साथ-साथ स्किन एजिंग होना, झुर्रियाँ आना बड़ी ही आम बात है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर ले रहे हैं तो इससे एक चीज़ होती है, वो होती है एडवांस ग्लाइसेशन एंड प्रोडक्ट्स। तो एडवांस ग्लाइसेशन एंड प्रोडक्ट्स में क्या होता है कि आपके बॉडी के अंदर प्रोटीन और शुगर की जो रिएक्शंस होती है उसकी वजह से स्किन एजिंग प्रोसेस फास्ट हो जाती है, जिसकी वजह से आपके चेहरे के ऊपर आपकी उम्र के हिसाब से थोड़ी ज़्यादा झुर्रियाँ दिखने लगती हैं। आपकी स्किन जो है वो कोलाजनिन और इलास्टिसिटी को लूज कर जाती है, जिसकी वजह से स्किन ढीली होने लगती है और आप आपकी उम्र से थोड़े ज़्यादा लगने लगते हैं। हालांकि ये तभी होता है जब आप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में शुगर का सेवन कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अगर चीनी खा रहे हैं तो फिर ये चीज़ें जो हैं वो हो सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों हमने बात कर ली स्किन एजिंग की, तो आपका जो सेल्यूलर एज है वो भी ज़्यादा इससे स्पीड अप हो जाता है, आपके सेल्स का एज ज़्यादा बढ़ने लगता है। तो दोस्तों ये दोनों बिल्कुल अलग फैक्टर्स हैं, आपकी स्किन एज होना और आपका सेल्यूलर एज होना। तो सेल्यूलर एजिंग में जो है वो टेलोमर्स नाम का एक हमारे अंदर क्रोमोसोम होता है, वो बहुत ज़्यादा काम करता है। हालांकि सेल्यूलर एजिंग जो है वो उम्र के साथ-साथ होना बिल्कुल आम बात है, क्योंकि ये जो टेलोमर्स होते हैं वो शॉर्ट होते चले जाते हैं। तो ये टेलोमर्स क्या करते हैं कि आपके जो क्रोमोसोम्स होते हैं या आपका जो डी एन ए होता है उसको ये प्रोटेक्ट करता है। दो अलग-अलग सेल्स होते हैं जो कि आपके डी एन ए के अंदर होते हैं, बहुत सारे सेल्स होते हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल के तौर पर दे रहा हूँ कि मान लीजिए दो अलग-अलग सेल्स हैं जो कि आपके डी एन ए के अंदर हैं और ये डी एन ए जो है वो आपकी पूरी जेनेटिक इंफॉर्मेशन को स्टोर करे हुए होता है। तो ये जो टेलोमर्स है वो दो जो आपके जीन्स हैं उनको बीच में एक बफर जोन की तरह काम करता है। तो ये टेलोमर्स जैसे जैसे शॉर्ट होते चले जाते हैं, ये दो आपकी जो सेल्स हैं या जो जीन्स हैं वो आपस में भिड़ जाते हैं, जिसकी वजह से वहां पर आ, कहीं ना कहीं हम थोड़ी सी कह सकते हैं कि डिफॉर्मिटी आने लगती है या म्यूटेशन शुरू हो जाता है। तो आगे चलकर जो है वो आपका सेल्यूलर एजिंग ज़्यादा हो जाता है। और अगर जिस आदमी का सेल्यूलर एजिंग ज़्यादा है या जिस वुमन के अंदर, औरत के अंदर सेल्यूलर एजिंग ज़्यादा है, उसके आने वाले बच्चे जो हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ डिफॉर्मिटी वगैरह आ सकती है। तो इसके ऊपर अभी एडवांस स्टडी भी जारी है, लेकिन ये जो टेलोमर्स है वो जो शॉर्टनिंग की प्रोसेस है वो एक अनहेल्दी लाइफस्टाइल से बहुत ज़्यादा स्पीड अप हो जाती है। अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में शुगर ले रहे हैं, उसको पचा नहीं रहे हैं, उसको बर्न नहीं कर रहे हैं, खाली ओबेसिटी बढ़ती जा रही है, ऑब्वियसली है कि आपके टेलोमर्स जो है वो भी वीक होते चले जाएंगे, तो आपकी सेल्यूलर एज भी इससे बढ़ने वाली है।
अगली चीज़ दोस्तों, फैटी लीवर। तो लीवर में क्या होता है कि जो भी आप शुगर खाते हैं उसकी दो मुख्य जो है वो टाइप्स हैं। पहला वो है जिसे हम कहते हैं glucose, जो कि नॉर्मल खाने से आपकी बॉडी में पहुंचता रहता है क्योंकि उस खाने में नेचुरली glucose है, तो वो एक अलग तरीके का होता है। दूसरा होता है फ्रुक्टोज। तो फ्रुक्टोज शुगर मतलब हमारी जो शुगर केन से बनती है या किसी भी फ्रूट के अंदर होती है जिसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसको कहा जाता है फ्रुक्टोज शुगर, क्योंकि वो फ्रूट से निकली हुई है या गन्ने से निकली हुई है। अगर ऐसी शुगर आप खाने के अंदर ऐड कर रहे हैं बाहर से, तो ये शुगर जो है वो जनरली बॉडी के अंदर इतने आसानी से एब्सॉर्ब नहीं की जा सकती है। तो इसको मेनली आपकी जो लीवर है वो ब्रेक डाउन करती है, आपके सेल्स तक फ्रुक्टोज शुगर बहुत कम पहुंचती है। अगर वहां पर लीवर उसको ठीक तरीके से ब्रेक डाउन नहीं कर पाएगी तो फिर ये सारी जो फ्रुक्टोज शुगर है वो आपकी ब्लड स्ट्रीम में ज़्यादा चली जाएगी, जिसकी वजह से फ़ायदा कुछ ज़्यादा होगा नहीं, नुकसान ही ज़्यादा होंगे। दूसरी बात ये है कि ये जो फ्रुक्टोज शुगर है अगर वो पूरी तरीके से पच नहीं पाती है तो थोड़ा हिस्सा उसमें से जो है वो लीवर अपने अंदर सोख लेता है। लेकिन लीवर का भी कुछ एक अपना प्रमाण होता है, कुछ एक लिमिट होती है। उस लिमिट को अगर आप क्रॉस कर जाएंगे तो फिर लीवर भी उसके अंदर कुछ नहीं कर सकता है। लीवर जो है वो एक्सेस शुगर को वैसे ही छोड़ देगा। अगर उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा शुगर रिटेंशन हो रहा है लीवर के अंदर, तो शुगर के अंदर का जो फैट है वो आपकी लीवर के ऊपर चढ़ता चला जाएगा और फिर आपका लीवर जो है वो ढंग से काम नहीं करेगा, तो बाकी का खाना भी ढंग से पचेगा नहीं, तो फिर उससे और कॉम्प्लिकेशंस आगे चलकर हो सकते हैं। तो इस कंडीशन को जो है वो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर कहा जाता है, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है N A F L D, non alcoholic fatty liver disease. इसके अलावा किडनी के ऊपर कुछ असर रहता है क्या? तो हाँ ज़रूर, किडनी के ऊपर भी असर रहता है, क्योंकि अगर ब्लड स्ट्रीम में बहुत ज़्यादा शुगर है तो वो आपकी किडनी के अंदर के जो ब्लड वेसल्स है वो बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं, तो उनको ये डैमेज करता है। तो अगर उसके अंदर के ब्लड वेसल्स ज़्यादा डैमेज हो चुके हैं तो फिर किडनी जो है वो ढंग से काम नहीं कर पाएगी, क्योंकि किडनी का मेन काम क्या है कि आपके खून में से अशुद्धियों को निकाल लेना। तो खून कैसे पहुंचता है किडनी तक? तो इन्हीं ब्लड वेसल्स से पहुंचता है। उसके अंदर शुगर ज़्यादा है तो वो ब्लड वेसल्स एक तो ब्लॉक हो जाएंगी या वहां पर स्टीफ होकर के ब्रेक हो जाएंगी, तो इसकी वजह से आगे चलकर किडनी की प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा आपके दांतों के ऊपर बहुत गहरा और बुरा असर पड़ेगा, जो कि नॉर्मली लोग कहते ही हैं कि बहुत ज़्यादा शुगर खाओगे, बहुत ज़्यादा चीनी खाओगे, चॉकलेट खाओगे तो आपके दांत सड़ने लगेंगे, उसके अंदर कैविटीज़ हो जाएंगी। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शुगर जो है जब आप खाते हैं उसके बाद वो दांतों के ऊपर जम जाता है और उसके अंदर होते हैं बैक्टीरिया आपके माउथ के अंदर, जो कि शुगर के ऊपर ही पनपते हैं, क्योंकि शुगर के अंदर है एनर्जी, वही उन बैक्टीरियाज को चाहिए।
तो जैसे-जैसे ये बैक्टीरियाज खाते हैं शुगर को, तो कुछ ऐसे एंजाइम सीक्रेट करते हैं, अपने अंदर से बाहर छोड़ते हैं, जो कि दांत को बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं और दांत जो है वो अंदर से सड़ने लगता है। तो इसकी वजह से ऐसा कहा जाता है कि जितना आप शुगर कम खाओगे आपके दांतों की हेल्थ उतनी ही बेहतर रहेगी। साथ ही साथ अगर आप कोल्ड ड्रिंक कंज्यूम कर रहे हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा शुगर भी होती है, जो बहुत ज़्यादा ठंडा भी होता है, बहुत अलग तरीके के केमिकल्स भी होते हैं, तो इससे और भी एक खतरा बढ़ जाता है जो कि ये दांतों के ऊपर का इनेमल झड़ जाता है। तो दांतों के ऊपर एक इनेमल होता है जो कि आपके दांतों को खाने से या कोई स्ट्रॉन्ग एंजाइम से कंट्रोल करता है या प्रोटेक्ट करता है। तो ये इनेमल झड़ने की वजह से दांत भी बहुत ज़्यादा जल्दी सड़ने लगते हैं या गिर जाते हैं, कमज़ोरी आ जाती है, दांतों के टुकड़े निकल जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें इसके अंदर हो सकती हैं या बहुत ज़्यादा कम उम्र में ही सारे दांत जो है वो आपके गिर सकते हैं, जिससे कि आपको नकली दांत लगाने की नौबत भी आ सकती है। तो इसकी वजह से ये कहा जाता है कि शुगर आपके दांतों के ऊपर भी बहुत बुरा असर छोड़ती है। इसके अलावा और एक कंडीशन होती है जिसका नाम है गाउट। तो गाउट में क्या होता है कि आपके जॉइंट्स में पेन शुरू हो जाता है। तो ये पेन इसलिए शुरू हो जाता है कि हाई ब्लड शुगर लेवल्स की वजह से यूरिक एसिड आपकी ब्लड में बहुत ज़्यादा प्रमाण में रह जाता है, जो कि आपके जॉइंट्स के ऊपर जो है वो असर दिखाना शुरू कर जाता है। तो अगर इसको अनट्रीटेड रखा गया तो आगे चलकर ये भी एक बहुत बड़ी समस्या बन सकता है, आपकी हर एक बॉडी के जॉइंट में दर्द शुरू हो जा सकता है। इसके अलावा एक स्टडी अभी चल रही है, हालांकि हंड्रेड परसेंट पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन काफ़ी क्लोज है वो लोग यहाँ पर रिजल्ट्स के, और उन्होंने ये पाया है कि बहुत ज़्यादा ब्लड शुगर लेवल्स जो है वो आपके मेमोरी के ऊपर भी बहुत बुरा असर डालती हैं। लॉन्ग टर्म में शायद आपको जो है वो डिमेंशिया का खतरा ज़्यादा इसकी वजह से बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये सारी की सारी जो है वो कंडीशंस आपके बॉडी के अंदर एक्सेसिव शुगर इंटेक से हो सकती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में चीनी खाने की वजह से ये सारी समस्याओं का आपको सामना करना पड़ सकता है। हालांकि बिल्कुल ही चीनी ना खाना ये इसके ऊपर का कोई इलाज नहीं है। आपको जितनी चीनी की ज़रूरत है, जितनी एनर्जी की ज़रूरत है, उतना तो आपको खाना ही पड़ेगा, वरना बॉडी में कमज़ोरी आ जाएगी। लेकिन इतना भी नहीं खाना है कि आपकी बॉडी को उससे कुछ हार्म पहुंच जाए। अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि किसी भी चीज़ की अति जो होती है वो बुरी ही होती है आपके लिए। अगर आप उसको लिमिट में करेंगे तो आप फ़ायदे में रहेंगे। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो काम का लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।